दोनों ही कप्तान और मैच रेफरी मैदान के बीच ओबीच टेल्ज मांगा है और टेल्ज ही है एक अच्छा टॉस जी तब इनको परिस थितियों का लाब उठाते हुए योजना के अनुसार खेलना होगा ये हैं वो 11 खिलाडी जो अपनी टीमों के लिए खेलना आरेस पारी की पहली गेंद खेलने के लिए ये शॉट गया हवा में और गैप ने भी गया इश्क फरमाते हैं ये बाद विपक्षी टिंग को बखु भी मार तो बे बुनियाद शॉट बल्ले बास दोरा ठीक से पढ़नी पाए परी केंद बाजी और शे त्रक्षण से बल्ले बास को एक एक गंड के लिए संगर्श करा रहे हैं बहुत बढ़िया कप्तानी बखाती बढ़िया धंग से खेला सिंगल के लिए ये तो चीत है कि रफ्तार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में बना शॉट लगाया उन्चा भी था लंबा भी था पल्ले कब बीच ओ बीच से था अब पता नहीं भाईया ये गिंद कहां जाएगी और चूप कर इस बार काफी हताश होएंगे अपने आप से सीधा स्लोट में थीगे सिंगल लिया बल्ले बाद स्ट्राइक रोटेशन बड़ी अच्छी कर रहे हैं बल्ले बाद नहीं गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार निश्चित तोर पे इसकी कामना नहीं कर रहे थे बड़ी अगेंद बादी ये देखो बल्ले बाद कर रादर रूप उसे मालू है कि गेंद का क्या हश्र करना है बहुत लै में नजर आ रहे हैं ओ अतियुत्तम गेंद काफी हताश होएंगे अपने आप से सीधा स्लॉट में थी गेंद कामाल का शॉट दो रन मिल सकते हैं पनले बाद ने गेंद बाजी को सधारन बना दिया है चलिए देखते हैं आगे क्या होगा पनले बाद निश्चित रूप से दो रन ले सकते हैं देकि समापती फील्डिंग टीम अप दो से ज़्यादा फील्लर दाइरे के बार रख सकती है फील्लर के बाजू से रन चुना लिया इनोंने बैठे हैं तो हाद उत्साहित ये सही धन से नहीं खेला है और फील्लर लगाया है यहाँ तो नाक के नीचे से एक रन चुरा लिया बॉस बन्लेवाज हमेशा रन चुराने के लिए तयार रहते हैं बहुती हुन Meg ये बड़िया रनिंगँ अध्भूत रनिगँ यह तो चीत है कि रफ्तार से भाग रहे हैं एक फील्डर लगा है अचनाट नक शॉट खेला यह रन के लिए दौर लगाई क्या दूसरे की प्राप्ती होगी रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उमदा रहे है दोने बल्ले बाजो के बीच लफ्तार परी गेंद इसके जाल में से निकलना मुश्किल है पेज गदी के गेंद बाजो को काफी असानी से खेला इनोंने कमाल के शॉट दो रन मिल सकते हैं गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सठीक रखनी होगी क्या चाबुक शॉट लगा है ऐसी शॉट की अवास का निकल सकता है चाहिए देखते हैं गेंद को भेजा है हवाई या तरफ पे पुंदा गेंद बासी बल्ले बास शॉट खेलने को देख रहे हैं लेकिन गेंद बल्ले से इश्ट ने फरमा पारी मौजूदा रन रेट को देखते हुए बल्ले बास अपने रूप बदल रहे हैं अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए ये तो चीत है कि रफटार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में ये तो चीत है कि रफटार से भाग रहे हैं अला गेंद किना रह लगा बल्ले का ये आउट लगता है फील्लर ने गेंद को पकड़ा और सिधा स्टाम्स की और भेका पड़िया तरीके से छोड़ा बलिया बास में ये बहुती कठिन फील्ड है गेंद बासी करने के लिए गेंद बास को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी और ये शॉट गया हवा में और गैपने भी गया और चूप दर इस बार काफी हताश होएंगे अपने आप से सीधा स्लॉट में थीगें और ये बढ़िया धंसे खेला सिंगल के लिए आत्मों विश्वास भर्यपी लेकिन अंपायर ने नकारा बल्लेबाज नई गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार खालू आगे अंबाजी और इसमें का जिब्राना स्ट्रोक मर आया अरे शॉट के ले गए और बड़ा शॉट बल्लेबाज ने इस मिश्चित तौर पे इसकी कामना नहीं कर रहे थे बड़ी आगे सिंगल लिया परले बाज स्ट्राइक रोटेशन बड़ी अच्छी कर रहे है कि नहीं होगी है कि यह इस बल्लेबाज के दिमाख को पढ़ रहा है और उनकी योजनों पर पानी फेरे जा रहा है कर दो जाता है कि बड़ी आगे पर लेवास द्राइक थीक से बढ़नी पाए चूप गई इसमार इस खुब सुरत देन में कि लिए भिखे लिए ये सही धंग से नहीं खेला है बना शोट लगाया उच्छा भी था लंबा भी था बल्ले के बीचो बीच से था भारी अपीर और पांट बल्ले बास गेंद बास बल्ले बास के दिमाग को पढ़ रहा है और उनकी योजन ओपर पानी फेरे जा रहा है यह देखो बल्ले बास का रौदर रूट उसे मालूम है कि गेंद का क्या हश्र करना है बल्ले बास शॉट खेलने को देख रहे हैं लेकन गेंद बल्ले से इश्क नहीं परमा पारी बल्ले बास निश्चित रूप से दो रहन ले सकते हैं रौनिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत युम्दा रही है दोने बल्ले बास के बीच यह जो बाउंडरी से इश्क फरमाते हैं यह बाद विपक्षी टीम को बखू भी मालूम है अचूप के इस बार मौजूदा रन्रेट को देखते हुए बल्ले बास अपने रूप बदल रहे हैं रौनिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत युम्दा रही है दोने बल्ले बास के बीच मौजदा रहे हैं